Horses का क्या अर्थ होता है ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। Horses जो है वो हॉर्स का प्लूरल होता है, यानी कि एक से ज़्यादा हॉर्स को हम Horses कहते हैं और हॉर्स का अर्थ होता है घोड़ा। घोड़े को ही अश्व भी कहा जाता है। इसके अलावा इसका अर्थ होता है खिलौना घोड़ा, यानी कि घोड़े के जैसा दिखने वाला खिलौना। तो एक से ज़्यादा घोड़ों को या अश्वों को हम Horses कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि खुले मैदानों में घोड़े सरपट दौड़ने लगे तो आप कहेंगे the horses galloped across the open plains, the horses galloped across the open plains. या अगर आप ये कहना चाहें कि घोड़े चारागाह में चर रहे हैं तो आप कहेंगे horses are grazing in the pasture, horses are grazing in the pasture. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसे घोड़ों का बहुत शौक था तो आप कहेंगे she was very fond of horses, she was very fond of horses.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।